अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट problem है x minus 3 whole power negative cube and whole square root is equal to 27। Find out कर लेते हैं x के x की क्या कीमत हो सकती है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। X minus 3 whole power negative cube and square root is equal to 27 की जगह 3 पावर 3। अब देखो x minus 3 and whole power negative 3 इस स्क्वायर रूट की जगह लिख लेते हैं 1/2 is equal to 3 power 3। अब हमारे पास एक ला है x power a and whole power b is equal to x power a and b। मतलब यह है एक बेस के ऊपर जब दो पावर हों तो दोनों पावर प्रोडक्ट होते हैं। अब यहाँ पर देखो x minus 3 and ये वाला पावर ये पावर प्रोडक्ट हो जाएंगे, जो कि हो जाएगा minus 3/2 is equal to 3 power 3। अब यहाँ पर पावर में दोनों साइड पे लेते हैं 1/3, इस साइड पे भी 1/3, तो ये 3 ये 3 कैंसिल आउट, ये 3 ये 3 कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो बच जाएगा हमारे पास x minus 3 and whole power minus 1/2 is equal to ये 3 रह जाएगा। अब इसके बाद इस -1/2 को हमने ख़त्म करना है, तो दोनों साइड से फिर पावर लेते हैं -2, यहाँ पर भी -2, तो ये नेगेटिव ये नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएंगे, ये 2 और ये 2 कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहाँ पर रह जाएगा x minus 3 is equal to ये 3 power minus 2। So x minus 3 is equal to 3 power negative 2, इसको हम पॉजिटिव कर लेते हैं तो 1/3 पावर पॉजिटिव 2 हो जाएगा। तो इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करके x minus 3 is equal to 1/3 power 2 9 के इक्वल होता है। So x is equal to 1/9, ये -3 है, इस साइड पे जाके पॉजिटिव 3 हो जाएगा। X is equal to 9 LCM लेते हैं तो 1 प्लस 3 9 दर 27 हो जाएगा। X is equal to 28/9। So यह है हमारा रिज़ल्ट। अब अगर इसी रिज़ल्ट को हम चेक करना चाहें कि वाकई हमारा रिज़ल्ट ठीक है या गलत हो, तो यहाँ पर हम पुट कर लेते हैं कि अगर हमारे पास 27 आ गया तो हमारा आंसर ठीक होगा। चलिए चेक कर लेते हैं।
X minus 3 whole power of negative cube square root is equal to 27। अब x की जगह पुट कर लेते हैं 28 by 9 minus ये 3 and whole power of negative cube and whole square root is equal to 27। अब देखो यहाँ पर पहले स्क्वायर रूट लिख लेते हैं और इनका एलसीएम लेते हैं तो 9 हो जाएगा और 28 minus 9 3 27 and whole power of negative cube is equal to 27। तो ये 28 माइनस 27 ये हो जाएगा 1 by 9 and whole power of negative cube is equal to 27। अब ये -3 है, इसको हमने पॉजिटिव करना है तो क्या हो जाएगा, पहले स्क्वायर रूट लिख लेते हैं। अगर ये पॉजिटिव होगा तो ये 9 बाई 1 होगा, तब ये जो है पॉजिटिव होगा is equal to 27। तो ये हो जाएगा 9 power 3 and whole square root is equal to 27। तो 9 पावर 3 एंड इस स्क्वायर रूट की जगह हम लिख लेते हैं 3 power 2 and 1 by 2 is equal to 27। तो ये 9 इक्वल होता है 3 पावर 2 का एंड होल पावर जो है ये भी पावर है, ये भी पावर है, तो ये 3 बाई 2 हो जाएगा is equal to 27। तो इसी रूल के तहत ये दोनों पावर प्रोडक्ट हो जाएंगे, तो ये 2 और ये 2 कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो ये बच जाएगा 3 power 3 is equal to 27। अब हम जानते हैं कि 3 पावर 3 इक्वल होता है 27 का is equal to 27। सो यह है हमारा रिजल्ट जो कि बिल्कुल ठीक है। Thank you.